जय हिंद, जय हिंदी। HANS VAHINI CLASSES AYODHYA महामसोधा मोती नगर में मैं रामशंकर दुबे अपने सभी छात्रों का स्वागत करता हूं। बच्चों, इस वीडियो में हम सब क्लास नाइन्थ की इंग्लिश जो यूपी बोर्ड की एनसीईआरटी की पुस्तक है को पढ़ने का प्रयास करेंगे। FAITHFUL FRIENDS, faithful means वफादार, फ्रेंड्स मीन्स मित्र, वफादार मित्र। एवरीवन हर एक व्यक्ति, दैट फ्लैटर्स दी, दैट जो फ्लैटर्स चापलूसी करता है, दी तेरी, प्रत्येक व्यक्ति जो तेरी चापलूसी करता है, इज है नो फ्रेंड, मित्र नहीं है। हर एक व्यक्ति जो तुम्हारी चापलूसी करता है वो तुम्हारा मित्र नहीं है। इन मिजरी, शारीरिक रूप से अथवा मानसिक रूप से वो तुम्हारा मित्र नहीं है जो तुम्हारी चापलूसी करता है। वर्ड्स आर इजी, शब्द आसान है, यह कहना आसान है कि मित्र होना कहना आसान है। लाइक द विंड, जैसे हवा आसानी से बहती है उसी प्रकार से यह कहना आसान है। FAITHFUL FRIENDS वफादार मित्र, आर हैं हार्ड कठिनाई से टू फाइंड पाए गए हैं, वफादार मित्र कठिनाई से पाए गए हैं। एवरी मैन हर एक आदमी, विल बी होगा, दाई तेरा, फ्रेंड मित्र होगा। वाइलेस्ट उस समय तक तुम्हारा मित्र होगा। दाऊ हैस्ट, दाऊ मीन्स तेरे, हैस्ट मीन्स हाथ में जब तक है, वेयर विथ स्पेंट उसके लिए, स्पेंट मीन्स खर्च करने के लिए तुम्हारे हाथ में जब तक धन है तब तक हर एक व्यक्ति तुम्हारा मित्र होगा। बट लेकिन, इफ स्टोर यदि संग्रह, ऑफ क्राउन धन का, ऑफ मीन्स का, क्राउन मीन्स धन का संग्रह, बी स्कैंट खाली हो गया यदि, तो no man will supply, no man माने कोई आदमी नहीं, विल सप्लाई आपूर्ति करेगा, दाई वांट तेरी ज़रूरतों को कोई आदमी आपूर्ति नहीं करेगा। चापलूस मित्र बहुत मिलते हैं, वफादार मित्र बहुत कम मिलते हैं। ये कहना आसान है कि हम तुम्हारे मित्र हैं, जब तक तुम्हारे पास धन है तब तक हर व्यक्ति तुम्हारा मित्र होगा, और जब तुम्हारे पास से वो धन समाप्त हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तो कोई भी व्यक्ति तुम्हारा मित्र नहीं रहेगा और कोई भी व्यक्ति तुम्हारी ज़रूरत को पूरा नहीं करेगा। बच्चों, पढ़ाना समझ में आया है और आपने अभी तक HANS VAHINI CLASSES AYODHYA YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा वादा है आपको धीरे-धीरे पढ़ाई ज़रूर समझ में आएगी। मेरा प्रयास होगा कि आपको एक-एक मीनिंग पढ़ाने का प्रयास करूं, जिससे आपको मीनिंग ना याद करना पड़े। हमारी पेंसिल को विशेष करके आप लोग ध्यान दीजिएगा। हमारे बच्चों के लिए हमारा संदेश, संसार की जितनी ज़्यादा से ज़्यादा भाषाओं को सीख सको सीख लो, उत्तम है। अपनी मातृभाषा हिंदी सर्वोत्तम है, इसलिए हिंदी का आदर करें, इसका अनादर न होने दें। अपने दैनिक कार्यों को हिंदी में ही करें, क्योंकि हिंद और हिंदी एक दूसरे के पूरक हैं। इसलिए हमारे सभी छात्र और हमारे सभी फॉलोअर हमारे साथ बोलेंगे, जय हिंद, जय हिंदी।